Hello everyone, मेरा नाम है Tapish Jain. आज हम बात करेंगे nifty bank nifty के बारे में, कल किस अकॉर्डिंग परफॉर्म कर सकता है। पर उससे पहले हम तो आज का थोड़ा सा बात कर लेते हैं। आज क्या होता है ना, मार्केट ने एक रेंज में करता था, एक कोई सिंगल डायरेक्शन में कोई मोमेंटम नहीं दिया था, और आज और कल दोनों दिन एक जैसा हो गया था। रेंज एक तरह की पकड़ी हुई है मार्केट ने, उसी में काम कर रहा है। पर अब ये अच्छी बात भी है इस मार्केट के लिए कि जिस साइड भी डायरेक्शन लेगा ना, काफ़ी अच्छा मोमेंटम मिलने के चांसेस रहेंगे यहाँ पे। और अब आप देख लीजिए, दो दिन, दो, आ, तीन दिन हो गए ऑलमोस्ट मार्केट को गिरते गिरते। तो आप इस ट्राई करना है, अभी इसमें चांसेस बनेंगे कल या परसों में कि मार्केट अच्छा अप मूव दे सकता है, ऊपर की तरफ मूवमेंट मिलेगा, तो उसकी तरफ ध्यान रखना है वहाँ पे। अगर एक लेवल्स तोड़ता है ऊपर की तरफ के, तो आप उस अकॉर्डिंग प्लान कर सकते हैं। तो पहले हम बात करेंगे nifty के लिए कल क्या पहला रेजिस्टेंस आता है। तो पहला रेजिस्टेंस आएगा वो है सत्रह हज़ार बहत्तर, मतलब one seven zero seven two से लेकर one seven one zero eight, एक ही रेंज है। इसमें अगर nifty को निकलने देना है यहाँ से, फिर आपको नेक्स्ट यहाँ पे लेवल मिल सकते हैं one seven one seven zero का, तो आपको आराम से वहाँ तक का टारगेट मिल सकता है। और नीचे सपोर्ट कहाँ पे आएगा यहाँ पे, वो है वन से one six nine double seven से लेकर one six nine four seven की रेंज एक। उसके बाद अगर ये नीचे चल जाता है बाई चांस, तो फिर उसके बाद आएगा नीचे सपोर्ट, वो है one six double eight six का। तो ये तो हो गया आपके सपोर्ट और रेजिस्टेंस यहाँ पे। इनकेस ये one seven one seven zero भी निकलता है तो फिर one seven two nine zero का आराम से आपको ऊपर की तरफ मूवमेंट मिल सकता है। और देखिए कोई बड़ी बात नहीं, जब मार्केट इतना गिर सकता है ना, तो बढ़ते टाइम पे मार्केट आराम से बढ़ सकता है, तो उस अकॉर्डिंग आप प्लान करें यहाँ पे। बस ये देख लें कि लेवल्स टू लेवल्स काम करें कभी भी मार्केट में। और अब हम बात करेंगे banknifty के बारे में, banknifty किस अकॉर्डिंग परफॉर्म कर सकता है कल। तो banknifty की बात करेंगे, banknifty बंद हुआ है three eight three five nine पे, तो इसका पहला सपोर्ट बनेगा वो है three eight double two four का, और सेकंड सपोर्ट आएगा वो है three seven nine five three का। तो उसके बाद अगर ये इनकेस ऊपर निकलता है तो वहाँ पर रेजिस्टेंस कहाँ पे आ सकती है सबसे पहले इसको, वो है three eight six five three की, उसके बाद आएगा three nine double zero two की। तो ये three nine triple zero double zero two की रेजिस्टेंस काफ़ी अच्छी है, इसमें ये चीज़ ब्रेक हुई तो ऊपर आपको three nine two three five तक आराम से लेवल्स मिल सकते हैं इसमें मार्केट में। तो दो सौ पॉइंट का ऊपर अप मूव मिल जाएगा इसमें। और अब हम एक शेयर के बारे में बात करेंगे जिसको आप अभी स्विंग ट्रेड के लिए प्लान कर सकते हैं, जो काफ़ी अच्छे लेवल पे है, तो उसके बारे में बात करते हैं। तो आज का जो हमारा शेयर वो है H D F C bank. तो बैंकिंग सेक्टर में अगर मोमेंटम आना है तो एच डी एफ सी वगैरह, एस बी आई हो गई, एक्सिस हो गया, आई सी आई सी हो गया, तो आपको इनको ध्यान रखना है यहाँ पे कि इनमें अच्छा मोमेंटम आता ही नहीं आता मॉर्निंग में। जैसे आज हुआ क्या था, मॉर्निंग में पहले banknifty के सारे शेयर्स ग्रीन में थे, पी एस यू बैंक सारे ग्रीन में थे, पर धीरे धीरे करते करते सारे नेगेटिव में हो गए कन्वर्ट, तो वो इतना उसको मोमेंटम को कर नहीं पाए, मतलब आगे कैरी फॉरवर्ड नहीं कर पाए। तो आप ध्यान रखना यहाँ पे एच डी एफ सी चलता है तो आप इस पर फोकस रखना और इसको स्विंग ट्रेड के लिए प्लान कर सकते हैं। यहाँ पे ये चौदह सौ तेरह रुपये के लेवल्स के आसपास इसको लेने के लिए प्लान कर सकते हैं यहाँ पे, और ऊपर काफ़ी अच्छे आपको पंद्रह सौ रुपये तक के टारगेट मिल सकते हैं इसमें शॉर्ट टर्म में फिर। और मेरा एक इसमें यहाँ पे डिस्क्लेमर है, कोई भी बाय सेल करने से पहले अपने एक बार एडवाइजर से एक बार डिस्कस करना, उसके बाद ही कोई भी ट्रेड ले। Thank you friends.